क्या आप कोई अभी एक अनवांटेड प्रॉब्लम में फंसे हुए हो और आप इससे बाहर निकलना चाहते हो? आज मैं आपको एक बहुत ही आसान, सबसे शॉर्ट प्रेयर सिखा रही हूँ जो आपको अपनी लाइफ की एक हैबिट बना लेनी चाहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि अनवांटेडली आप सिचुएशंस में इंडल्ज होते जा रहे हो, ना चाहकर भी सिचुएशन मेरे सामने नेगेटिव होती जा रही है, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ, कर रही हूँ, लेकिन लग रहा है हर तरफ से सिर्फ दरवाजे बंद हो चुके हैं और मुझे कोई हेल्प नहीं मिल रही है। वो कैरियर रिलेटेड हो सकता है, लव रिलेटेड हो सकता है, आपके फाइनेंसेस, मनी, हेल्थ, किसी से भी रिलेटेड हो सकता है, आपकी फैमिली के साथ ऐसा हो रहा है या किसी के भी साथ अगर ऐसा हो रहा है, छोटी सी बच्चे के साथ क्यों ना हो रहा हो, आप इस प्रेयर को करना शुरू कर दीजिए। I know बहुत सारे लोग इस चीज़ के बारे में जानते हैं, बहुत सारे लोग इस चीज़ पर काम कर भी रहे हैं, लेकिन मैं ये चाहती हूँ आप सब लोग अपनी लाइफ में इस चीज़ को एक हैबिट बना लें और इसको आप रोज़ प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। ये बहुत आसान प्रेयर है गाइज, और जितने भी लोग अनवांटेड प्रॉब्लम्स में इंडल्ज हो जाते हैं, पता नहीं यार हमने तो कुछ गलत करा नहीं, ऐसा क्यों हो रहा है, पता नहीं मुझसे मिस्टेक तो हुई नहीं थी, फिर भी मैं ये क्यों सफरिंग झेल रहा हूँ या झेल रही हूँ, तो आपको इस प्रेयर को करना शुरू करना है। मैं सब कुछ बोलने का तरीका सिखाने वाली हूँ, आप उससे सीख लीजिए। और आज जितने लोग इस प्रेयर को अपनी हैबिट बनाना चाहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जाइएगा, I promise that I will start from today, I promise that I will start from today. And guys, मैं अपनी अगर पर्सनल बात बताऊँ ना, जब मैं अपनी लाइफ के एक सबसे बड़े नेगेटिव सिचुएशन में थी, इस प्रेयर ने मेरी सबसे जल्दी हेल्प करी थी। बहुत आसान प्रेयर है, लेकिन सिर्फ चैंटिंग का खेल है। जितना ज़्यादा चैंट करेंगे, दिल से बोलेंगे, आपको अंतर दिखने लग जाएगा। आप इस प्रेयर को पीरियड्स में कर सकते हैं, आप इस प्रेयर को चलते फिरते बैठे हुए कर सकते हैं, आप इस प्रेयर को अपने घर की पूजा, जहां पूजा करते हैं वहां बैठकर कर सकते हैं, अपने ऑफिस में कर सकते हैं, अपने बिजनेस जो आपकी जो you know आपका जो कैबिन है जहां आपका बिजनेस है आप वहां कर सकते हैं, अपनी शॉप पर बैठे बैठे कर सकते हैं। बिजनेस में सेल्स बढ़ाना है, पैसों का सैलरी इंक्रीज करना है, मेरे ऑफिस का एनवायरनमेंट बहुत खराब है, आप इस प्रेयर को करना शुरू कर दीजिए। मतलब जितनी सफरिंग्स हो रही है ना, अनवांटेड प्रॉब्लम्स में आ रहा हूँ, मैंने तो कुछ गलत करा नहीं है, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है वाली सिचुएशन जो आ जाती है ना, उसमें ये प्रेयर सबसे जल्दी हेल्प कर सकती है। और जितने भी मदर्स या बड़ी सिस्टर या ब्रदर ये वीडियो देख रहे हैं, वाइफ अगर ये वीडियो देख रही है, हस्बैंड अगर ये वीडियो देख रहे हैं, अपने छोटे बच्चे जो आपके आसपास हैं उनको भी ये प्रेयर बोलना सिखाइए। छोटी उम्र से अगर ये बोलेंगे तो इन फ्यूचर इनकी जितनी प्रॉब्लम्स है, जितने कार्मिक इशू हैं, वो सब हील हो जाएंगे और वो अपनी लाइफ में हैप्पी लाइफ की तरफ आगे बढ़ना शुरू कर देंगे। जिन भगवान की पूजा करते हो उनका नाम मनी मन सोचो या उनकी पिक्चर मनी मन लो और यही बोलो, डियरेस्ट यूनिवर्स, डियरेस्ट गॉड, मैंने कभी किसी का कुछ गलत नहीं करा है। मेरे लाइफ में मेरे बहुत अच्छे इरादे रहे हैं और मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता हूँ या आगे बढ़ना चाहती हूँ। जिस भी वजह से मैं ये प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ या फेस कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि ये जल्दी ख़त्म हो जाए। I am sorry, please forgive me, I thank you, I love you. I am sorry, please forgive me, I thank you, I love you. ये चार सेंटेंस सेंटेंसेस को कम से कम 11 टाइम्स, 21 टाइम्स मनी मन बोलेंगे आप लोग और फिर लेट गो कर देंगे। सुबह कर लीजिए 10 से 15 मिनट, रात को सोने से पहले कर लीजिए 10 से 15 मिनट। जो भी प्रॉब्लम आ गई है, एकदम बिल्कुल खड़ी हो गई है, हटी नहीं रही है, you know कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है या बहुत समय से सफ़र कर रहे हैं लेकिन रिजल्ट नहीं मिल रहा है, आपको ड्रास्टिक चेंज दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। धीरे धीरे नतीजे आपके फेवर में आना शुरू होने लग जाएंगे। पर ये लेट गो करने का मतलब क्या होता है? क्या इसे परमानेंटली भूल जाना है? देखो, इसके बारे में सोचना नहीं है। अगर माइंड में थॉट आ जाता है, राइट, कि यार मैंने प्रेयर तो करा था, प्रेयर तो करी थी, थैंक यू यूनिवर्स, मेरे फेवर में काम हो रहा है। हम गलती क्या करते हैं ना, प्रेयर करने के बाद जब हमें लेट गो करना रहता है, उस चीज़ को भूल जाना रहता है, हम पता है क्या सोचते हैं, अब तक तो हुआ नहीं यार, अब तक तो हो जाना चाहिए था, अब तक तो रिजल्ट मिल जाने चाहिए थे, अब तक तो रिजल्ट मिल नहीं रहे हैं। वो आपकी सारी manifestation को क्लैश कर देता है। तो आप इस पर ध्यान दीजिए guys, and this is the most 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 powerful prayer. ऐसी लाइफ में, जिंदगी में कोई चीज नहीं है जो आपको नहीं मिल सकती। आप इस प्रेयर को करना स्टार्ट कर दो और देखना आपको आपकी लाइफ में कितनी जल्दी चेंजेस दिखना स्टार्ट होने लग जाएंगे। बहुत छोटी प्रेयर है, बहुत पावरफुल है, रोज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी मैं चाहता हूँ कि फ्यूचर में मुझे प्रॉब्लम ना हो। मनी मन बस I am sorry, please forgive me, I thank you, I love you, money मन में बोलते रहो। ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा। राधे राधे।